निकाय चुनाओ से पहले निर्वाचन आयोग ने चाचा को दिया बड़ा तौफा तो प्रस्पा में दोड़ी खुशी की लहर निर्वाचन आयोग से चाचा को मिला सिगनल तो सपा के लिए करो या मरो की इस्थती चाचा के साथ रहना है या नहीं फैसला जल्दी लेना होगा साफ हो गया अब चाचा मैदान में अपनी पार्टी के बैनर तले ही ठोकेंगे सियासी तार चुनाओ आयोग ने भी लगा दी मोहर शोपाल सिंग को था जिस पल का लंबे अर्से से इंतजार आखिरकार निर्वाचन आयोग ने इंतजार खत्म कर दिया निकाय चुनाओ की तैयारी में लगी सपा के लिए विस्थिती करो या मरो की है क्योंकि चाचा शोपाल सिंग यादव को निर्वाचन आयोग ने जो सिगनल दिया है वो सपा के लिए रेड लाइट दिखा रहा है चाचा के साथ आगे बढ़ना है या अकेले ही राहें तैक करनी है इसका फैसला सपा आला कमान को जल्दी लेना होगा वही दूसरी तरफ चाचा ने साफ कर दिया है कि अगर फैसला न लिया गया तो फिर वो अपनी पार्टी के ही बैनर तले सियासी ताल ठोकेंगे चुनाव चिन आवंटित कर दिया है इसमें प्रस्पा उमीदवार चुनाव चिन स्टूल के नाम पर वोट मांगते नजर आएंगे निकाय चुनाव में यही उनकी पार्टी का नया सिंबल होगा इससे पहले प्रस्पा के पास चुनाव चिन चावी था लेकिन विदान सभा चुनाव में भी चुनाव चिन चावी की जगए स्टूल आवंटित किया गया था हाला कि समादवादी पार्टी से गटवंदन होने की बज़े से प्रस्पा ने अपने उमीदवार मैदान में नहीं उतारे थे और पार्टी प्रमुक्ष उपाल सिंग यादव जस्वंत नगर विदानसबा सीट से सपा के चुनाव चिन साइकल से चुनाव लड़कर विज़ा हुए थे अब निकाय चुनाव में सपा अपने नए सिंबल के साथ शेहरों में दमखम दिखाने के मकसद से उतरेगी पार्टी प्रमुक्ष उपाल सिंग यादव ने पूरी ताकत के साथ कारिकरताओं को चुनाव की तैयारियों में जुटने का निरदेश दिया है उनका दावा है कि नगर निकाय चुनाव में प्रस्पा एक बड़ी ताकत बनकर उबरेगी इससे पहले सवाल उट रहे थे कि सपा संस्थापक मुलाइम सिंग यादव के निधन के बाद क्या चाचा बतीजा एक बार फिर साथ नजर आएंगे शोपाल सारे मतमेद बुलाकर क्या बतीजे सपा प्रमुखा खिलेश यादव के साथ हो जाएंगे क्योंकि शोग के समय मुलाइम सिंग यादव का पूरा कुनवा सहपई में जिस तरीके से एक जुट दिखाई दिया था उससे इस तरह की अटकलें लगाई जा रही थी हाला कि शोपाल सिंग यादव ने अब सपा के साथ आने के जुड़ा को खारिज करते हुए कहा है कि वो प्रगतिशी समाजबादी पार्टी में हैं और उसे मजबूत करने की कोशिश कर रहे हैं उन्होंने साफ कहा कि सपा से जुड़ने पर अभी कोई फैसला या बातचीत नहीं है हम इंतजार कर रहे हैं कि हमें वो क्या जिम्मेदारी देते हैं इसके बाद फैसला लिया जाएगा अभी हम प्रस्पा को मजबूत बनाने में लगे हैं उधर राश्रिय लोक दल के करना होगा देरो रिपोर्ट मीडिया हल चल